कि आई एक बार कंपाउंड मैक्रोस्कोप समझा रहा हूं वापिस तो की न ऑप्टिक इंस्टूमेंट से थोड़ा डल लगता है एक बार क्लियर हो जाएंगे तो मज़ा जाएगा कि चलो सब लोग बोड़ पर समझना फिर इस पर नुम्रिकल कराऊंगा फिर आप पढ़ाऊंगा और चैप्टर खतम हो जाएगा मायोपिया प्र्भा रिप्या इद इसल से ली बस में फड़ गए और अब फइनल ठप Often अगया है और वो भी नए रिंध इबार है जोमारे जो बांनल भी घट गये और और उनके आने की संभावना और खतम हो गई जैसे पोटेंसेहर आं आपने हट चुका है करने लेक्टिसिटी में से फिर अपना एल्सी ऑसिलेशन टांजिस्टर सेमिकंड़क्ट अंदर टांजिस्टर है वेव अप्टिक्स के अंदर है रिजॉल्विंग पावर ऑफ माइक्रोस्कोप टेलिस्कोप तो यह सब चीजें अब हट गई है जेही में समझाता हूँ सुनिये बनाएख बांत अपने लिखा हुआ है वस एक बार इसलिए बता रहा हूं कि बात समझ में आ जाए इसमें ऑ注 सब्सक्राइब होता है और एक है हुआईपीस होता है जो अबजेक्ट के पास होता है उसे बोलते हैं अबजेक्टिव जो आख के पास होता है उसे हम क्या कहते हैं आई पीस सही बात है यहां हमने अबजेक्ट रखा बताओ अबजेक्ट है तो दूरी होगी यू अबजेक्टिव का है यू ओ अबजेक्टिव क्या करेगा इसकी ए image बनाके देदेगा A-B- image है वियो यह इमेज इसके लिए object है U-E कि आई पीस कुछ नहीं है simple microscope है simple microscope क्या करता है जिधर अबजेक्ट उधर इमेज जैसा अबजेक्ट वैसी में अबजेक्ट नीचे है image भी इस इस दा फाइनल इमेज इमेज है ना तो वी है किसकी मेज है अब बात क्लियर हुई फिर है overall magnification m बराबर mo into the overall magnification m बराबर mo into mo निकलने का तरीका अपना पुराना lens का इथियास को अपन को याद सब्सक्राइब बोलो V by U F upon F plus U F minus V upon F सर आपने यह हमें कभी नहीं बताया पैसे तो बहुत कम कम में आता है फिर भी आपको बता देता हूं आना सब चाहिए लेंस फर्मला 1 by V minus 1 by U equal to 1 by F वी से कुणा कड़ने तो वी बाइवी वी बाइवी वी बाइवी वी बाइवी वी बाइवी एम इधर ले जाएं वन माइनस वी बाइव एफ एम एलसी एम एफ एफ माइनस आना सब चाहिए नहीं यूज आता वो अलग बात है पर अपन को पता होना चाहिए तीनों फॉर्मले क्या निकालने के हैं एम उ जो परिक्षा में यूज आएगा वो लगा लेंगे पर इन फॉर्मलों को लगाते समय हमेशा चीजें साइन के साथ रखी रखी रहें बोलो क क्लियर एमी में कुछ याद ही नहीं करना है क्योंकि एमी तो कौन है आईपीज आईपीज के दो ही फॉर्मले है या तो दी बाइफी या वन प्लस डी बाइफी डी बाइफी कब जब फाइनल इमेज कि इन्फनाइट पर बने और यह कब इन शॉर्ट कंपाउंड मैक्रोस्कोप में कुछ भी याद करने का नहीं है दिमाग को ऐसा मैसेज बेजो क्यों यह है अब्जेक्टिव इसके फॉर्मले पुराने वाले यह है आईपीज इसके फॉर्मले सिंपल मैक्रोस्कोप तो दिमाग में अच्छी बात बेजो ना दिमाग भी खुश होगा कंपाउंड मैक्रोस्कोप में कुछ भी याद करने का किताब में मॉडियूल में ऐसी बड़े-बड़े फॉर्मले डरावने दे रखें अपने जरूती नहीं है अब्जेक्टिव हमने पुराने तरीके से सॉल कर लिया आई पी समने सिंपल मैक्रोस्कोप से सॉल कर लिया दौनों को मल्टिप्लाई कर देंगे देन वी विल गेट दा ओवर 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 मैंने कल वाली बाते आपको रिकॉल कर दी थाकि हमारा धीरे धीरे सब्जेक्ट से डर हटे ओन्फिडेंस भड़े कोशन करने का मन करे और हम धीरे धीरे और आगे भड़ते चले अगला प्रेश्न करें लिखिए यह तो सारा लिखा हुए देख लो यह लिखा हुए सारा कल भी मुझे याद था के सारा देख लो सब याद था कल भी वेरे अपके इतना ध्यान नहीं रहता ना उम्र बढ़ती जा रही है अंक्रुए कंशेप्ट कभी नहीं याद आता नहीं याद आता ठैस का यह लेखे पहला इन दगिवन सिच्वेशन है इन दगिवन सिच्वेशन को कि टलकुलेट दा इन इन कल्कुलेट दा ओवर रॉल ओवर ओल और ओल्म गनिफिकेशन और अल मैगनिफिकेशन अफ कंपाउंड मैक्रोस्कोब इम इसमाया हुआ है नीट में तो बहुत कम आया है इसमें कि अच्छ भी मत याद करना इसमाल को पहले पूरा लिख लोग में तो अच्छ भी मत याद करना मैगनिफिकेशन अफ कंपाउंड मैक्रोस्कोब वन अफाइनल इमेज इस फॉर्मड अफिनिटी वन था फाइनल इमेज इस फॉर्मड अफिनिटी कि डियाग्रम मना लिए थोड़ी सी वेल्यू सही कर लिए वन पॉइंट टू पाइफ कर दिये कि आप सोचेंगे मैं करूं कि आप तो सीधा याद करो कि सर मुझे एक तो एमो चाहिए और एक क्या चाहिए एमी एमो एमी बस मी निकाल सकते हो सीधा फाइनल इमेज कहां मन रही बताओ इंफरनेट पर इंफरनेट पर क्या होती बताओ दी बाई एक जी कि वेल्यू फेक्स होती है कितनी 25 और एक सिए फी है तीन तो 25 वट्वे तीन एमी तो आ गया एमो आप निकाल लो करो काटा पीटा चलने दो गलत होगा होने दो हो इसा निये गलत से घवराने का नहीं किेơन चलाओ पेल चलेगा तो रस्ता दिखेगा तो सीदे सौल नहीं होते कभी भी physics में सभी को अस्तमा है ऐसा नहीं है किवल आपकी सांस बर रही है सब की सांस बढ़ती है कोई बताता है कोई नहीं बताता कितना माइनस दो सो कि अच्छानों बोलो तो कैसा सोचना चाहिए आपको कहा इसमें साइन के साथ रखना है तो अब्जेक लाइट तो आगे जाएगी लाइट ऐसे जा रही है यह अब्जेक कहा है पीछे तो प्लस या माइनस माइनस का वन पॉइंट टू पाइफ तो एफ ओ इसका चौबिस आएगा बई माइनस चौबिस अरए मैनस चौबिस अब एमी अब एमी के दो फॉम्लें आची सरकौन सा लगाऊ बाइफ लगा क्यों सर्दी बाइफ एफ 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 क्यों क्योंकि विद्ट यह दे रखा है फाइनल इमेज इंफानाइट पर है तो डी पच् अब ओर ओर ओल्म इंटो एमी एमी अब ओर ओल्म इंटो एमी माइनस चौबिस एमी पच्छेश बते थी तीन अथे चौईस पच्छेश अथे लोगा फटम बुलिए बुलिए बढ़ो चलाएगे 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 अगरे आएगे जालो इस्यांचुमेंट एस्ट्रोनमिकल त्लीस्कोब Astronomical Telescope Astronomical Telescope अब ध्यान से सुनना यह ज्यादा पूछा जाता है अगर आप पिछले 15 साल में देखो तो कुल सवाल चार या पांच ही आए है पर टेलिस्कोप ज़्यादा पूछा गया है अपन टेलिस्कोप को बहुत अच्छे से फोकस करेंगे और इसका मैं आपको तरीका सिखाऊंगा उसके बाद आपको कोई फॉर्मला याद करने की जुरत नहीं है केवल एक तरीका सीख ल आएगा सौल कर लेंगे अब ध्यान से सुनना और दो तिन बार इसको बढ़िया समझ के आज लॉक कर लेना कि इसके अंदर दो लेंस होते हैं एक होता है औप्जेक्टिव लेंस और एक होता है आई पीस कि एस्ट्रोनॉमिकल बच्पन से बंटी बात नहीं बच्पन से समझ रहे है एस्ट्रोनॉमिकल का मतलब दूर की चीज़ें देखने के काम आता है दूर की चीज़ें दूर मतलब चांद तारे सितारे दूर का मतलब लाइट कहां से आ रही है इंफानाइट से यह देखे ल यह इसने मेंज कहां बना दी फोकस यह फोकस पर में एड़ैश बीड़ैश कितनी दूरी पर एफ ओ एफ ओ अब्जेक्टिव का काम खतम इन्फानाइट से रेज आई उसने मेंज अपनी कहां बना दी फोकस पर अब्जेक्टिव का काम खतम अब बताएए क्या होगा यह इमेज आई पीस के लिए अब्जेट का काम करेगी अच्छा एड़ैश बीड़ैश नाओ वर्क एज़ा ऑब्जेक्ट पॉर पॉर आई पीस और आई पीस तो अब सोची आई पीस का उपजेक्ट है तो यह दूरी यू इढूरी क्यों य्ऊ जूरी क्यों सोचों आज़ेक्ट है तो यू किसका अब्जेक्ट है आई पीसका यूई अब बताए क्या होगा यह आगे जाएंगी यह आगे जाएगी कि यह ऐसे कंवर्ज होगी जब इनको पीछे बढ़ाओगे जहां इंटरसेक्ट होंगी वहां क्या बन जाएगी फाइनल डैज dislike एडबल स फाइनल इमेज के भी वही दो शड़त हो सकती है सोचो क्या वही टो बच्चे के नंबर कहां से कहां sapp Şcen करो 0 से 100 पर खुद иваемेज की दो ही केस बनें गे वाइनल इमेजाश में इंक्व और फाइनल इमेज इस फॉर्म डैट पच्चेस अब आपके पास यह दो लंबाई बड़ी काम की है एफ ओ और यूई अगर आप दोनों का रेशियो ले लोगे देन यूरुटान क दोनों का क्या लेना है रेशियो तो हमें क्या मिलेगा अंगुलर मैंगिफिकेशं उन दोनों को जोड़ दोगे तो यह कहलती है ट्यूब लेंट प्रों रहनाती है दौनों लेंसों के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं क्यूब लेंसों कि बठाइए ट्यूब लेंड कितनी दिख रही है है डियाग्रामें देखके बताईए ट्यूब लैंद ऐफ ओ प्लस युई कि बस यह दो लेंट से हमें खेलना आना चाहिए एफ और यूई एफ और यूई इनका रेश्यो लेंगे तो एंग़ुलर मेगनिफिकेशन जोड देंगे तो आपको डेरिविशन बता रहा हूं आप नोट मत करना कॉपी मत भड़ना कल यात करो मैगनिफिकेशन का फॉर्मला था एम बराबर बीटा बाए अल्फा देख रहा है दो मिट देख लीजेगा नोट करिएगा यह अब्जेक्ट कि अल्फा एंगल बना रहा है इस ट्राइंगल में टैनल्फा की वेल्यू बताओ जल्दी से हो शेरी से जल्दी से टैनल्फा टैनल्फा परपेंडिकुलर अपॉन बेस बोलो एडैश वी डैश अपॉन एफो पकी बाद अब बीटा चाहिए बताइएगा बीटा कि टैन बीटा बताइए परपेंडिकुलर अपॉन बेस एडैश वी डैश अपॉन यूई एफो उपर जाएगा एफो बटे डेरिवेशन की जड़ोत नहीं है ट्वेल्थ बोर्ड के बच्चों के लिए हमार डेरिवेशन करवाते हैं अपनों को सीधा याद होना चाहिए दो लेंद्थ के साथ हमें खेलना है बताओ कौन सी दो लेंद्थ कौन सी दो लेंद्थ एफो और यूई दौनों को जोड़ देंगे ट्यूब लेंगे अंगुलर मैंगिक नोट करना चलो करें कि अभी और इसको दो तिन बार कोशन कराऊंगा तब आपको और क्लियर इटी आएगी हाँ एंगल पर क्योंकि पैरल लाइट आती तो पॉइंट अब्जेक बनता पर जो सन और मून है वो पॉइंट थोड़ी ना है उनका खुद का शेप है बहुत बड़ा इसलिए तो जब दूर से आ रही है किसी ऑब्जेक्ट से अगर बिल्कुल पैरल आ जाएंगी तो क्या बन जाएगा पॉइंट इमेज बनेगी अब पैरल ना कर किसी एंगल पर आती है तो क्या बनता है यहां पर जो ऑब्जेक्ट बनेगा उसका भी क्या आएगा एक डाइ इसलिए तो बास वह दो बातें याद कर लिजिए सवाल सौल हो जाएंगा कि हां अब्जेक्टिव का साइज बड़ा लेते हैं उससे कारण क्या होता है जितनी ज्यादा लाइट आती है तो जो हमारी इमेज बनती हो कैसी बनती है ब्राइट हम कहते हैं कि अपर्चर क्या होना चाहिए बड़ा पहले बताया था इंटेंसिटी इस प्रपोर्शनल टू एरिया ओफ अपर्चर जितना बड़ा एरिया होगा उतनी इंटेंसिटी ओफ इमेज क्या होगी जादा अजय आदेंसिटी इस देश face कि बढ़ूं कि यूब लेंद का दूसर नाम होता है था सेप्रेशन बिट्विन दा लेंसेज पर कंपॉंड मैक्रोस्कोप में ऐसा नहीं होता उसको मैं अलग से डिराइब भी कराऊंगा यहां टेलिसकोप में जो सेप्रेशन बिट्विन दा लेंसेज है सरल भाषन बोलें दोनों लेंस के बीच की दूरी सेप्रेशन बिट्विन लेंस को ही ट्यूब लेंट कहा जाता है बारू कि आजाओ अब अलग लग केस देखना वही दो केस बनेंगे बताओ कौन कौन से वेन फाइनल इमेज इस फॉंड है इंफनाइज वह करिए केस वन और खुद आंसर बताईएगा मैं डियाग्रम बना क्या आपको सिखाऊंगा लिखिए केस वन कि वेन फाइनल इमेज वन फाइनल इमेज इस फॉंड एट इंफिनिटी कभी कभार वो यह नहीं बोलता फाइनल इमेज इस फॉंड एट इंफिनिटी इससे बोल देता है वो नॉर्मल एड़्जस्ट्मेंट तो कभी भी ऐसा लिखा हो नॉर्मल एड़्जस्मेंट उसको भी क्या समझा जाए फानल इमेज कहां बन रही है इन्फानाइट पर कभी कबर वो लिख देता है एड़्जस्टेट फोर पैरल रेज कि ये बात भी सही ये परल ले जाएगा तो फैनल इमेज कहां बनेगा इंफानाइट कभी कोशन में कुछ मेंशंन भी नहीं हो कुछ देह नहीं रखा के फाइनल इमेज कहां बन रही है तो भी याद रखिए कुछ भी नहीं मेंचन है तब भी फाइनल इमेज को कहां मानना है इंफानाइट कभी कबार वो बोल देता है रिलेक्स आई पोजिशन इसको भी मानना थै को फाइनल इमेज कहां बन रही है इनफानाइट यह सब फाइनल इनफानाइट को पकड़ने के तरीके हैं Hai सपाधिय रिलेक्स आइई नहीं समझ में आया रिलेक्स आईए मतलब आराम दायक तो क्या तकलीफ में भी होती है क्या होती है कब होती है जब फाइनल इमेज 25 पर बने तो सोचो जब आप 25 पर पड़ोगे आप 5-10 मिट में आपको लगेगा सर मेरे सिर्दत हो रहा है कारण क्या हो रहा है जो सिलेरी मसल्स होती है ना उनको बहुत तकत लगानी पड़ती है तो जब आप सोचो 25 पर कॉपी रखके पड़ो आपको दस मिट में लगेगा टैन्स हो रही है आखे उसे बोलते हैं आई पर क्या पड़ रहा है जोर पड़ रहा है दूर की चीजी देखना है आप बैटकर टावर देख रहे हो दूर की बिल्डिंग देख रहे हो पहार देख रहे हो या पंखा देख रहे हो जो काफी दूर है आपकी आँखों पर इतना जोर नहीं आ रहा इसे बोलते हैं रिलेक्स आई पोजीशन तो कभी कबार वो बोल देगा रिलेक्स आई तो तुम्हें चमकना चाहिए कि फानल इमेज कहां बन रही है इन पनाई और यह तो तुम फिल भी कर सकते हो 25 पर बनेगी तो तुम्हारी आखों को ज्यादा टेंस होगा तुम्हें सिलरी मसल्स को ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है तुम पंदा मिटे से रखके पढ़ लो तुम कहोगे सरहां तोड़ा सर भारीपन हो रह नहीं है क्या बात क्लियर है तो यह सारे शब्द मुझे पता होने चाहिए अब फॉर्मला देखना कैसे लगेगा पैन मत चलाना बोर्ड पर बताना कैसे करेंगे एस्ट्रो कि नॉमिकल टेलिसकोप देखना भाईयों यह लैंज एक दूसर लैंज बताइए रेस कहां से आ रही है इंफानायट से कहां से जलाएये इमेज कहां बनेगीर कि इमेज कहां बनेगी को कस्के फोकस पर ओब्जेक्टिव के ए Yafo फो बोलो क्लियर अब सुनना तीन बर सेंटेंस पर मुझे फाइनल इमेज बनानी है इन्फणाइट पर फाइनल image कौन बनाता है? आइपीस अगर फाइनल image को infinite पे बनाना है तो आइपीस कहेगा object मेरे focus पे होना चाहिए फिर से सुनिये फाइनल image कहां बनानी है? infinite पर आइपीस क्या कहेगा अगर आशी सर image आपको infinite पे बनानी है तो ये जो object है यह मेरे खुद के फोकस पर होनी चाहिए मतलब यह दूरी एपी बताओ क्या यह चमका क्या वापी सुनो कोई टेंचन नहीं सबसे ज्यादा पॉपुलर है यह स्लाइड वापी सुनो कौन से टॉपिक पढ़ रहे हैं इस्तुनोमिकल टेलिस्कोप कितने लैंस एक औप यह और एक यह इस्तरों नोमिकल मतलब दूर से रेज आ है infinite से आएंगी तो इमेज focus पर किसके focus पर एफ ओब जर्टिव का काम खतम बापिस दे दो अब आई पीस आई पीस क्या कहेगा गुप्ता जी क्या चाहते हो क्या चाहते हो मैं कहुंगा और फाइनल इमेज इंफनाइट पर चाहता हूं तो फाइनल इमेज इंफनाइट पर कब बनेगी जब आई पीस कहेगा object मेरे जनाब object मेरे focus पर होना चाहिए तो यह दूरी कितनी एफी खतम इन दो का ही खेल है इन दौनों का रेशियो ले लो देन यू विल गैट magnification और इन दौनों को जोड़ दो यूग एट यूब लैंट बोलिये सबसे ज़्यादा पॉपुलर यही है एफो बाइफी एफो प्लस एफी आपको पुरानी बात याद लगत आपको और मजा आ जाएगा आपको यादे मैंने सिखाया था दो लेंस हैं पैरल आना और पैरल जाना नीट दोजारी किसमा आया हो था याद करिए पैरल आना और पैरल जाना इनके बीच की दूरी याद है क्या बताना बताना एफ वन प्लस आके खोलिए आपका मन खुश हो जाएगा यह भी दूरी वह ही है एफ बन प्लस क्यों सर यह वही क्यों आ गई वही तो कॉंसेप्ट है बतार लाइट कैसी आ रही है कैसी आ रही है और आप चाहते हो फैनल इमेज का मनें फाइनल इमेज इन फैंट का मतलब है राइट और मैंने आपको यह भी कहा था इसमें F1 F2 हमेशा साइन के साथ 2020 में जो सवाल आया था तो एक प्लस आया और एक इसी में टेलिस्कोप बनाया गया जिसे बोलते हैं गैलीलियन टेलिस्कोप गैलीलियन टेलिस्कोप गैलीलियन टेलिस्कोप इसमें एक कॉन्वेक्स था और एक कॉन के जरा बच्चों मुझे हैल करना लेंत वफ्ट्यू टेलीस्कॉप क्या होगा ट्यूब लेंथ बताना बच्चों ट्यूब लेंथ क्या होगा एफ जब की एक लेंज convex है जबकि एक lens अपने ELP में एक सवाल है Galilean Telescope तब आपको length क्या use करनी है FO minus FE In general FO plus FE Magnification FO by FE सबसे popular यही है देखो किस तरीके से पुछेगा सारे point लिखे होने चाहिए नोट कर लेज़े जोगि फोकल लेंद है ना पॉजिटिव यह कॉन्वेक्स लेंद की वहाँ यूई तो क्या हो सकता था पीछे रखते तो नेगेटिव रख सकते थे इसलिए हैं मॉड लगा दिए अज़ यहाँ कर दो दो और सकते थे चाहिए पुछिए यहाँ झाल दो लंबाईयों से खेलना है बस एफो और ये दौनों का रेचियो मैगनिफिकेशन जोड़ दोगे ट्यूब लेंड एक फॉर्मॉला नहीं रटना है मॉड्यूल में एंसी आटी में बड़े बड़े फॉर्मॉले दे रखें केवल सीरा बोलो रेशियो और जोड़ना है रेशियो और जोड़ना है कमपॉंड मैक्रस्कोप में भी बोल दिया एक फॉर्मॉला याद नहीं करना है सिरफ फॉर्मॉला किसका याद करना है सिंपल का दो केस दी बाइफी वन प्लस डी बाइफी दी बाइफी वन प्लस खतम कर दो भॉर्मॉला याद कर दो बाइफी बाइफ नहीं कर दो वाईबवलना है सिंपल बाइफी बाइफी बाइब बाइफी दुम्ली के खतारा बाइब बाइफ। वारो? कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अ लिखें दम्यगनिफाइंग पावर आओ बच्चों मिलकर एक कोशन लिखो अधिवाइंगाइंग पावर अधिवाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइंगाइं इस अचश्षट द पर पैरल जज अचश्ट इस का मतलब गया बता बनलमेज इन फानाइट पर अन and the length of the telescope length of the telescope is 20 cm 20 cm then calculate the focal length of objective lens and eyepiece lens focal length of objective lens and eyepiece lens the lens the lens झाल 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 कितना बहुत आंसां देखो कौन से शब्द ट्रिगरिंग होने चाहिए पहला टेलिस्कोप का प्रश्न है दूसरा नॉर्मल एज़स्ट्मेंट नॉर्मल एज़स्ट्मेंट है या अज़स्टिट फूर पैरल रेज एक ही बात है फैनल इमेज कहां बनेगी इंफनाइट तु एफिग तुरंट यादा ना चाहिए अब बताओ मैंगनिफिकेशन कितना नाइन ऐफो बाइफी यहां से एफो की वेलिओ नाइन एफी कि यूबलेंद कितनी वीस एफो नाइन एफी अलस एफी नाइन प्लस एफी तैन एफी एफी तो कि एफ़ी दो एफ़ी दो पुट कर दो कि नौ इन्टू दो कि इतना कि अब लो क्या बात समझवारी है थोड़ा सा इसी को और कठिन करता हूं सवाल कि नोट कर लीजिए लुकूं कि चलों कि कोशन नमबर टूँग टैलिस्कोब है और जो अब्जेक्ट है सब्टेंड अट अन एंगल टू डिग्री एट आई ठीक है और अब्जेक्टिव की फोकल लेंड दे रखी है चालिस आई पीस की दे रखी है पांच आपको पूछा है I find the angle subtended है बाइदा इमेज है टाइड है अब जिसने कल की थ्योरी सुनिये ना वह सवाल कर सकता है अच्छ टेलिस्कोप है फाइनल इमेज इंफिनिटी पर है तो एम का फॉर्मॉला फो भाइफी एफो चालेस एफी ए मा गया आठ पर आशी सर, एहम तो पूछा ही नहीं है, सर, एहम तो पूछा ही नहीं है, तो भाई क्या पूछा है, इमेज का एंगल, कल की थियोरी याद करो, कल का था, छट पे खड़े होकर हम मून को देख रहे हैं, ऑब्जेक्ट जो एंगल बना रहा है, ये अलफा है, इमेज जो एंगल बना रही है, वो बीटा है, याद करिए, कल यही कानी सिखाई थी, कि टेलिस्कोप करता क्या है, विजूल एंगल को बढ़ा देता है, तो जब ऑब्जेक्ट सीधा देख रहे थे आप, छट पे खड़े होके, चांद को देख रहे थे, तो दो डिगरी अलफा था, अब उसने पूछा, इमेज कितना बनाएगी, मैगनिफिकेशन आठ, अलफा दो डिगरी, बताइए, बीटा कितना, 16, अच्छा सवाल है, काम का कोशन है, बोलिये, क्या केस वन क्लियर हुआ, फाइनल इमेज इस फॉर्मड एट, इन्फिनिटी, केस टू खुद बताओ, हैडिंग क्या होगा, फाइनल इमेज इस फॉर्मड एट, पच्छेस सेंटिमीटर, लेखो, केस टू, केस टू, क्या लेखो, वन फनल इमेज, वन फनल इमेज, फश्छेस सेट्मेटर, अब देखना थोड़ा सा समझदारी से काम में लेना एक भी फॉर्मला नहीं रटना पड़ेगा अगर थोड़ा सा समझदारी देखोगे तो पैन पैंसिल छोड़ो और थोड़ा सा प्यार से समझ लो इसको भड़िया एस्ट्रोनोमिकल टेलिस्कोब देखो यह लाइट आई पैरल इंफिनिटी से आ रही है बताओ कहां इमेज फोकस मेरे साब से याद हो गया होगा ठीक है अब बताओ फाइनल इमेज तुम्हें कहां बनानी है कि मुझे फाइनल इमेज कहां बनानी है 25 पर कल इसे बात याद आ रही हो या पन्ना पलट के देखो फाइनल इमेज को अगर पच्चिस पे बनाना है तो अबजेक्ट कहां रखा जाए एक बात सिखाई थी अबजेक्ट रखा जाता है F D अपॉन F प्लस D याद करो पस यही सोचना है इसलिए बच्चा भागता है क्योंकि सोच नहीं पाता अगर फाइनल इमेज इंफिनिटी पे बनानी होती तो आई पीस क्या कहता ऑबजेक्ट मेरे फोकस पे रखो देखो एफी अब मुझे फाइनल इमेज कहां बनानी है पच्चिस पर पन्ने पलटके देख लो अगर आपने घर जाके कौपी खोली हो तो फाइनल इमेज पच्चिस पर बनाने के लिए अब्जेट को कहां रखा जाता है एफडी अपॉन यह रेखिए शब्दों को बोलिए तब थुड़ा सा कंफर्ट लएगा मैं बताता हूं आप वैसे बोलना फाइनल इमेज कौण बनाता है आईपीस आपका क्या टार्गेट है पच्चिस पर बनाने आईपीज क्या कहेगा आईपीस कहेगा अगर फाइनल इमेज 25 पर बनानी है तो ऑब् लगती है ऑब्जेक्ट फोकस पर है इमेज बताइए इंफनाइट पर कितनी आसान नहीं तुम्हें रटा हुआ है अच्छा इमेज इन फ्क्राइब बनानी है अब्जेट को फोकस फिरत इतना ही बाट ये भी बोलो अगर इमेज कुछ को 25 पर बनाना है तो अब्जेट कहां रखा जाएगा एफ डी अपान एफ प्लस दी बोलिए खतम अब क्या चाहिए एम चाहिए आपको सिखाया इन दो लंबाईयों का रेशियो टेलिस्कोप में कुछ याद नहीं करना यह देखो यहां से सिखा रहा हूं दौनों का क् क्या लेना है रेशियो दौनों का क्या लेना है रेशियो कोई टेलिस्कोप का फॉर्मला रटने के जुरत सारे सालसल हो जाएंगे एफ और यूई बताओ यूई एफ इडी अपॉन यह उपा चला जाएगा एफ ओ एफ इप्लस डी अपॉन एफ इडी अलग लग किताब अलग लग तरीके से लिखती हैं कई डी कॉमन लेके काट देती हैं कई एफ इफ कॉमन लेके काट देती हैं जैसी आप टिक्छा बोलो क्या कॉमन लेना चाहते हैं आप बोलो डी कॉमन एफो बाई एफी वन प्लस एफी बाई टी पर मुझे नहीं लगता कि यह फॉर्मला आपको याद करना चाहिए काहे को याद करने भाई टेलिस्कोप में सिंपल दौनों का क्या लेना है रेश कोई पूछे लेंथ आफ टेलिस्कोप बताईए बताओ लेंथ आफ एफो प्लस हो गया खत्म है कि इतने ही आसान है अब आपको घर जाके क्या करना पता है टेलिस्कोप पर दस प्रश्न करने अभी मैं लिखवा देता हूं दस आप कर लोगे यह सारी बात फिर समझ लोगे टेलिस्कोप का डर खत्म है करना पड़ेगा कि आपने एक्दम आसा अब आप दस से बारा कोशन करके देखो सारे बन जाएंगे आपको खुद को अच्छा लगेगा सारी चीजें सब्सक्राइब बना लीजिए झाल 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 मेटाउं झाल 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 बढ़ों इल्पड़ों इल्पड़ों आप देखिए केवल टेलिस्कोप पर आप बोले टेलिस्कोप क्लियर है कि चलो एक कोशन करके देखते आगे बढ़े अब क्या एक बढ़िया सवाल है वो ध्यान से सुनिए इल्पड़ों एक टेलिस्कोप है जिसकी अब्जेक्टिव की फोकल लेंध है चालेस आई पीस की फोकल लेंध है चार और एस्ट्रोनोमिकल टेलिस्कोप है अब्जेक्ट को देखना है जो की दो सो सेंटिमीटर पर है कैल्कुलेट दो सेपरेशन बिट्वीन देलेंश दो व अब सुनो मजे की वात है जितने पुराने फॉर्मले हैं बड़े-बड़े डरावने नहीं लगेगा नहीं लगेगा नहीं लगेगा तो सरी तो ncrt के ऐसा फॉर्मले एक भी नहीं लगेगा कारण पूछो क्यों क्योंकि इसमें सारी रेज इंफिनिटी से आ रही थी जो रट के गया वो सवाल नहीं कर पाया है नीट का क्योंकि उसने यह फॉर्मले रट होए थे एक दम भड़ि या सर बायो सब्जच्टे रट ने में पीछे नहीं है सब लेंगे ज़क और बहुआ एक फॉर्मले नहीं लगेगा क्यों नहीं लगेगा पहले यह समझ क्यों नहीं लगेगा सभी मैं रेस कहां से आ रही थी देखलो आप सारी डाग्राम पहली इसलाइट कि दूसरी देख तो रेस कहां से आ रही है सभी में इंफनाइट से एक भी फॉर्मला नहीं लगेगा क्योंकि वहां अब्जक्ट इंफनिटी पर है यह नहीं अब्जक्ट तो 200 पर है तो फिर सवाल कैसे होगा सवाल होगा कॉमन सेंस क्या समझ मैं आपको दो दिन में पहला लैंस इमेज बनाएगा वो इमेज अगले लैंस के लिए ऑप्जर का काम करेगी यह कहानी कोशन को सॉल्व कर देगी फॉर्मला नहीं लगेगा पहले यह बता तो फॉर्मला क्यों नहीं लग रहा क्योंकि आपने जो भी डिराइव किया है एंसीयाटी में जो दे रखा है उसमें सब भी में औब्जेक्ट यहां पर इंप्जेक्ट पर ही नहीं क्योंकि यहां अब्जेक्ट कहां पर है तो पहले लिखो नोट रटे होए कोई फॉमले नहीं लगेंगे पहले यह समझ लो अपने पहले यह दिमाग में सैट होना चाहिए रटा हुआ कोई फॉमला नहीं लगेगा कि यह दिमाग में पहले बैठाओ सौल तो मैं कर दूँगा पर आपको यह जंडा काड़ना आना चाहिए नहीं सर रटा वो नहीं लगेगा तो भी नीट का सवाल है मोबाइल नहीं मोबाइल नहीं अब अब्जेक्ट कहां पर है बताईए 200 पर तो इमेज बनाईए चलिए इमेज बनाईए क्या करें दस्वी क्लास से कर लें बताओ यू माइनस दो सो एफ प्लस चालेज वन बाई वी माइनस वन बाई यू इक बाई दो सो एफ चालेज तो वन बाई वी एक बटे चालेज माइनस एक बटे दो सो एलसी एम दो सो चालेज पंजे दो सो दो सो बटे चार लस्का पचास लस्के पचास पर क्या बन गई इमेज पर अब भी भी कहानी में दम है अब लगाओ दिमाग अब क्या करें यह जो इमेज बनी वह अगले के लिए औपजर का काम करेगी आई पीस क्या करेगा इसकी इमेज बनाएगा पर इमेज कहां बनाएगा पिर वह आपके नोर्स की कहानी याद आएगी जब कोशन में कुछ भी मेंचन नहीं हो तो फाइनल इमेज इंफिनाइट पर बनती है अब अगला सेन्ते सुनिएगा औस साथ दीजिएगा समझ में आएगा तो जुड़ जाइगा सट Aur a ओंड इमेज इंप पर बनानी है जनाव फाइनल इमेज इंफिनीटी पर बनानी है बहता dawald अमजेक्ट मेरे इंपोकस पर दो आप्योच्छ चार और ये दू सोचना आना चाहिए अब बताईए सेपरेशन बिट्वीन लेंस बताओ कितना फिफ्टी फोर पचास प्लस चार कि बहुत प्यारा सवाल और ऐसा कुछ भी नहीं है दस्वी क्लास वाले बच्चे को दिखाऊंगा तो वह भी कर सकता है यह दस्वी क्लास की क्योशन फोकस पर रखते हैं तो इमेज इंफिटी बनती है तेलेस्कोप का कोई फॉर्मला नहीं लग रहा कोई फॉर्मला नहीं लग रहा पर बेसिक समझ आनी चाहिए वहां लिखो कोशन में कुछ भी मेंशन नहीं है कि इसका मतलब फाइनल इमेज इंफानाइट पर बनेगी वह वाक्या फिर बोलता हूं फाइनल इमेज कौन बनाएगा आईपीज इसको फाइनल इमेज बनानी है आईपीज कहेगा कहां बनानी है इंफानाइट पर बनानी है और अगर इंफानाइट पर बनानी है तो अब्जेक्ट मेरे फोकस पर होना चाहिए फोकस है चार तो चार पर होना चाहिए दूरी कितनी पचास प्लस चार शिप्ति फोक्त नहीं आई बास समझ्ज आज पढ़ो टेलिस्कोप जाके देखो तो सही कि इसमें कुछ डर भी है या सब सवाल बन रहे हैं आपको खुद को लगेगा यार सारे सवाल बन रहे हैं इसका मतलब तो मज़ेदार है या तैयार कर लेंगे पंद्रा कोशन है सोला कोशन करके देखोगे तो हो जाए तो बोलो टेलिस्कोप क्लियर है क्या पक्की बात बढ़ चलू आगे ठीक है लाइन खींज दो खतम कर दो टेलिस्कोप को अब एक नई बात लिखो एंसी आर्टी में कंपाउंड माइक्रोस्कोप कि जो ट्यूब लेंथ है वो सेपरेशन बिट्वीन लेंस नहीं है माइक्रोस्कोप में ऐसे डिफाइंड नहीं होती सेपरेशन बिट्वीन लेंस किसमें डिफाइंड होती है बताइए टेलिस्कोप में देखो मैंने यहां लिखा भी था वाग के देखो की लिए देखो अच्छे से समझव टेलिसकोप में दॉनों लेंज के बीच की दूरी को ही ट्यूब लेंट कहा जाता है दिमाग में बठा लो दॉनों लेंज के बीच की दूरी यह वाली यह दूरी ही क्या है tube length fo plus ue अच्छे से पहले दो मिट इसी को दिमाग बठाओ what is tube length आसान भाशा में telescope में tube length का मतलब तोनों lensों के बीच की दूरी बोलो fo plus ue यहां बताईए दूरी fo plus fe यहां बताईए दूरी fo plus ue इस बाक्य को दो तीन बार और बोलो telescope के case में जो tube length है उसे ही separation between the lens कहा जाता है जबकि compound microscope में ऐसा नहीं है according to ncrt compound microscope में सब्सक्राइब का मतलब separation between the lens नहीं है क्या यह बात क्लियर है ठीक है तो सर्व वहां क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूं कि वहां क्या है यह दो लेंस है इसका फोकस एफो इसका फोकस एफी यह एफो और एफी के बीच की दूरी को उन्होंने क्या बोला है कि इसके बीच की दूरी को एफो और एफी किस केस में बताओ टेलिस्कोप या माइक्रोस्कोप नहीं पहले बना लीजिए कि इस पर सवाल भी आया हुआ है जेई में में अपने तो नहीं आया पर एंस्याटी में फॉर्मला है और इसका जो एंगुलर मेंगनिफिकेशन का फॉर्मला है वो है साहब माइनस डी एल अपॉन एफो एफी सवाल भी जका ज़ने साफ इसका काईप ऑगुलर में अप्दाव भी आया हुआ है वो है सवाल आया हुआ है संवाल्यर को है जिए एफी एफी जमड़िए अब सर कहां से आ गया वही सिखा देता हूं थोड़ा स्विक्स की बावना समझ में आती है नहीं तो क्या फॉमले फॉरमले पढ़ने में फिर क्या इंटर्स नहीं आता बहले ही याद करना है शौर्ट नोट हमें पता है याद करना है पर बातें समझते हैं तो बढ़िया लॉजिकल रहता है अब देखो मैं आपको एक मिनिट में डिराइव करके दिखा दूँगा कहां से आया सभी लोग बोर्ट पे देखो पहले तो इस बात को फिट दिमांग में बैठा हो कोई जलबाजी नह मैं टेलिसकोप के केस में ये वाक पढ़लो दो बार अके लिस को के केस में जो लेंसों के बीच की दूरी है वही ट्यूबलन त बिल्कुल सौट का सच है देख लिज्य पर कंपाउंड मैक्रोस्कोप में ट्उबलन्थ की परिवाश और की're स्कोप में क्यूब लेंद की परिवाशा एफ और एफ़ी के बीच की दूरी क्या यह समझ पा रहे हैं अब मुझे फॉर्मला निकालना है यूब तो देखो कैसे निकाल रहा हूं कि यहां रखा औबजेक्ट अच्छी के साथ सोचो अबजेक्ट अबजेक्टिव लेंज क्या करेगा इसकी इमेज देखना थोड़ी बढ़िया इसकी इमेज मैं इसके फोकस में बना रहा हूं क्यों बई ऐसा क्यों पूछो लिखा हुआ है फाइनल इमेज कहां चाहते हो अब तो याद कर लो दस वर अब बोल लिया फाइनल इमेज इंफिनिटी पर कमान फाइनल इमेज इंफिनिटी पर तो आई पीस क्या कहेगा ऑबजेक्ट मेरे फोकस पर होना चाहिए देख लो इसके लिए अब्जेट कौन है ये डैश वो इसके फी पर होना चाहिए बोलो हाँ है ठीक है चलो इसकी मैगनिफिकेशन डी बाइफी या वन प्लस डी बाइफी आप बताओगे मैं नहीं बताऊंगा कौन सी क्यों पनल इमेज इंफिनिटी पर है ठीक है एमी तो आ गया मो के लिए बहुत सारे फर्मले हैं मैंने यूज किया f o मैनस वी यू अपॉन एफो एफो यू कौन होता है वियू इमेज की दूरी कहां कि इमेज कहां में किया इबिय से इनियं कितनी कितनी F O F O plus L upon F O F O minus F O minus L upon F O M O minus L upon F overall M barabar M O into M E M O बता minus L upon F O M E बता D by F E Bolo minus DL upon F मत लिखो derivation कोई अविशक्ता नहीं कोई नहीं पूछ रहा पस एक बाद सिखा दिया formula direct यादूना के minus DL upon F O एक बाद सवाल आ गया NEET में कि अगर objective की focal length भड़ा दें तो बताओ magnification पर क्या फरक पड़ेगा बताओ अगर मैं F O बढ़ा दूंगा तो magnification कम हो जाएगा यह नीत में है हुआ है लिएजिए लिएजिए लिए में हुआ है लिए लिए लिएजिए लिए-लो जाएगा लिएजिए लिएजिए झाल झाल आट को भी डोटिए और लो अप्टीकल इस्ट्रुमेंट टैयार हो गया पूरा एक दिन स्केवल ऑप्टिंग इस्ट्रूमेंट तयार करिए सिंपल मैक्रोस्कोप कंपॉंड मैक्रोस्कोप टेलिस्कोप और इस पर पच्चेस से तीस सवल लगा लिजिए तीस सवल लगाते ही तो आपका पूरा क्लियर हो जाएगा बढ़िया कि रिविजिन करने के लिए मैंने आपको का एक मैंने वीडियो शेयर किया टेलिग्राम पर उसको सुनिए दो से तीन बार उसको अगर आप सुन लेंगे ना तो एक एक वर्ड आपके दिमाग में ऐसा सेट हो जाएगा ना क्योंकि वह वही शब्दें जो मैंने क्लास में बोल एक कॉंसेट आपके दिमाग में एकदम पर्मानेंट सेट हो जाएगा और फिस सवाल करी एक कोई अठके गई लिए बढ़ू आगे लिखिए अब लास्ट एक छोटे सी पॉइंट है वो सिखा देता हूं वैसे तो इस साल हट गया है फिर भी आदा घंटा इस पर एक दो को कॉशन में आपको बता देता हूं कॉंबिनेशन ओफ लेंस एंड क्योंकि पता है हट तो गया पर इसमें कोई ऐसी बात नहीं है जो आप नहीं कर सको कि इसलिए इस पर दो तीन कोशन करके देख लेते हैं क्योंकि इसमें कोई थियोरी तो ही नहीं लैंस आपने पढ़ लिया मिरर आपने पढ़ लिया कॉंबिनेशन आना चाहिए जैसे डाग्रम बनाई जैसे कि लाइट अपने पाथ को रिट्रेस कर ले कि बताईए कि अपने कि अपने कि अपने कि अपने कि अपने कि सो सकते हैं क्या देखो बहुत आसान कुछ ही नहीं जैसा चल रहा है वैसे बहो बोलो पैरल आओगे फोकस पर जाओगे फोकस कहां इसका एफ वन अब लाइट यहां रुकेगी थोड़ी ना आगे भी तो जाएगी जो लेंस ने इमेज बनाई वो अगले के लिए औप जैड का का करती है कि यह क्या है ओटू ऑक्सीजन ना ना आई वन तो है इमेज और फॉस्ट इवेंट विच नाव वर कैसा अब्जेक्ट पोर नेक्स्ट इवेंट अब सुनना मुझे रीट्रेस करना है बताओ मिरर रीट्रेस कब करता है जब टू एफ पर हो या एक बच्चे ने बो यह नबभे डिग्री का मतलब टू एफ होता है क्यों होता है मैं आपको बताता हूं आपको मन खुश हो जाएगा जैसे कि यह देखिए क्योंकि रटा हुआ तो सबको टू एफ टू एफ टू एफ पर ही क्यों देखो यह टू एफ औब्जेक्ट रखा यह लाइट आई परिज में मैंने एक सवाल कर रहा है था लाइट अपने पात को रिट्रेस कर रही है लाइट को हमेशा कितने पर गिरा और अपने पात को क्या कर लेगी रिट्रेस एंगल आफ इंसिडेंस जीरो नॉर्मल के साथ एंगल ऑफ जीरो पर आएगी जीरो पर ही चली जाएगी तो बताइए यह दूरी कितनी होनी चाहिए टू एफ टू खतम हो गया सवाल कुछ भी नहीं करना लाइट अपने पात को वापश से री ट्रेस करके बहार चली जाएगी बताइए कितनी दूरी कितनी दूरी एफ वन लास टू एफ हो गया करता है एक और सोच के बताओं एक और सोचो कि वैसे तो भी हट गया है पर मुझे इसमें इसलिए मैं पढ़ा रहा हूं क्योंकि ना इसमें कोई थियोरी तो ही नहीं लेंस और मिरर का सवाल है जो हम अलड़ी अलग लग पढ़ चुके हैं तो इसमें कोई ऐसा नहीं है कि वो सवाल नहीं दे सकता है इसलिए पढ़ ले जैसे ट्रांजिस्टर है तो भाई क्या ट्रांजिस्टर पूरा अलग ही टॉपिक है उसको छेड़ने से मतलब यह जब ह बढ़ गया यह अलग टॉपिक नहीं है क्योंकि लेंस आपने पूरा पढ़ा च्छे दिन मिरर पूरा पढ़ा वही बातें तो लग रही है को इसके लिए अलग से तो फॉर्मला हमें पढ़ना नहीं पढ़ रहा जैसे अपनी तो नहीं है ना अपनी है जैसे क्योंकि टुड़ा बतुड़ा क्योंकि लेंस आपनी है आपनी है चनल पावख लेंसे जैसे आपनी पनी है क्योंकि पहाल है अब पहले यह बताओ कुल कितनी घटनाय घटत होंगी घटनाय बताओ लन्स की एक मानों दोनों कर दोकी नहीं पूरी लैंस की एक मानों को हुआ है कुल कितनी घटना है लुदिया आप तो मुझे प्रॉसेज बताओ प्रॉसेज बोलो तो डर हटेगा ओभ्जिट से रेज पहला इवेंट लेंस में से गुजडना इवेंट नमबर लेंस अपनी मेंज बनाएगा वह रे कहां जाएंगी मिरर पर इवेंट नमबर दो मिरर पर टकराना तकराएगी तो वापस भी तो लोटेगी क्योंकि मिरर है है लोटेगी मासफ वापी सरेज किसमें से जाएंगी लाइस में बिल कितनी को भाई तुइन्ट पेचानले कोशन तो कुछ भी नहीं होगा कोशन जैसे यह दो लेंस थे पता इमानदरी से कितने लाइट आईगी पैले निकलेगी लाइट आएगी दूसेश निकल गई और लाइट पर्मानेट बहाद चली गई दो ही इवेंट होगे सोचो हो अगर ऐसा होता बताव कितने event कितने event कोशिश कर lens से जाना एक ढूसरे लेन्स से जाना दो mirror से टकराना तीन वापिस lens, 4 फिल करेंस पांच इवेंड पहचान लो फिर तो सवाल क्या है? पहले event की image अगले event की object अगले event की image तीसरे event का object इवेंड पहचानों एक और दो लेंस बताओ कितनी इवेंड लेंस से तो लाइट आर पार हो जाती है आर पार गई आर पार गई अब यह वापिस नहीं आएगी यह वीडियों को रेट चली गई ना अब कहा आएगी कितने इवेंड एक दो तीन चार पांच इसमें बताइगी कितने इवेंड तीन और वह एक्जमर इतना हुश्यार है उसने तीन इवेंड अगर आपसे सौल कर वा ली सवाल हो जाएगा बहुत लंबा उसने इस तरह से डेटा सेट करता है दो इवेंड में तो पहन ही नहीं चलाना पड़ता है दो इवेंड में तो देखो कैसे मौकिक सौल होता है देखना पस दिमाग लगाना है फोकल लेंट पीज ऑब्जेक्ट सिक्ष्टी ओहो ऑब्जेक्ट तो लैंस के कि टूएफ पर है देखो डबल पर है तो इमेज लैंस के टूएफ मतलब साथ पर बनेगी बोल इवेंड नमबर वन तो मौकिक सौल कहां पर साथ ये चालिस है तो बीस पीछे कुल कितनी साथ चालिस ये तो बीस पीछे आई वान इवेंड नमबर वन फिनिश कि टू थ्री बार में देखेंगे पहले बन पर एक घंटा बिता ले आराम से पता अब्जेट कितने पर साथ फोकल लेंड टी से तो साथ क्या हो गया अब्जेक्ट तो लैंस के टूएफ पर है इमेज लैंस के टूएफ पर बनेगी वाट इस आई वन आयोडीन ना ना आई इमेज उफिएन नंबर आंव अन थिस वर कैसा ओ टू आपजेक्ट फॉर सैकेंड़ आए अ ओन है प्ले इन मिरा प्लेंड की प्रोपरटी बोल आपनाओं प्लेंड की प्रोपरटी जितनी दूरी पर आप जैट आगे तो मेरा इमेज पीछे ऑप्जट पीछे तो इमेज बता अबजेट कहा है पीछे कितना बीस तो इमेज बीस आगे आई टू सेकेंड इवेंट भी खताम इमेज ऑफ सेकेंड वर कैसा अबजेक्ट फॉर थर्ड इवेंट दो पैन में तो पैनी नहीं चलाया दो स्टेप तो मौखिक हो गए बता कैसे साट पर साट पर मिरर के इस पर अब तीसरा इवेंट काम का है बताओ तीसरा इवेंट कहां से होगा कहां से होगा लेंज से लाइट टकरा कैसे जा रही है यह राओ जैक्ट बताओ लेंज से कितनी दूरी पर यह 40 यह 20 तो यह 20 अब यह सवाल बन गया एक दस्वी क्लास का अबजेक्ट 20 पर फोकल तीस इमेज वन बाई वी माइनस वन बाई यू इकल टो वन बाई एफ यू लाइट ऐसे जा रही है तकराकर यू इधर है माइनस थीस एफ प्लस थीस लैंस में माइनस आने का मतलब वर्चुल लैंस में माइनस आने का मतलब वर्चुल और बताओ इधर बनेगी या लाइट के पोजिट पीछे बनेगी लैंस से पीछे कितना साथ साथ पीछे बनेगी साथ पीछे का मतलब 40 तो यह ही 20 पीछे मतलब फाइनल इमेज मिरर के 20 सेंटिमीटर साथ कहां से बनी बताओ तो साथ कहां से बनी बताओ लेंज से ठीक है लेंज पर गड़े हो गया कहां जाओ साथ इधर जाओ इधर जाओ बता इधर क्यों इधर क्यों माइनस साथ 40 तो यह हो गया पाइनल इमेज मिरर के 20 सेंटिनीटर पीछ ताइम है और इवेंट कर दो और इवेंट क्यों करेंगे तीनी तो इवेंट होंगे आज फिर बोल पहले इवेंट बोलो लेंज से गुजड़ना दूसरा इवेंट बोलो मिरर से टक्राना तीसरा बोलो और यहां से लाइट बापेश चली अब और कोई इवेंट नहीं होगा और वैल्यू कितनी बढ़िया सेट है दो इवेंट में तो पैन ही नहीं चलाना पड़ा केवल किसमें पैन चलाना पड़ा माइनस आना किस बात का शो कर रहा है वर्चूल याद करिए लैंस में प्लस आता है तो तो रियल होती थी माइनस आता है तो वर्चूल बोलिए नोट कर लीजिए यहां कुल तीन इवेंट होंगे इवेंट नमबर वन लैंस से रिफ्रेक्शन इवेंट नमबर दो प्लें मिरर से रिफ्रेक्शन इवेंट नमबर तीन अगें लैंस से रिफ्रेक्शन पहले इवेंट की इमेज नेक्स्ट इवेंट के लिए अब्जेक्ट कवर करती है अब्जेक्ट कवर करती है इसलिए बस मैं हट गया है मैं बिल्कुल सहमत हूं पर इसलिए पढ़ा है क्योंकि कॉम्बिनेशन ओफ लैंस मिरर में कोई अलग से थ्योरी हमें पढ़ानी नहीं पढ़ती लैंस अलग पढ़ा हुआ है मिरर आपने पढ़ा हुआ है दौनों का वो कम माइंड है कि बोले बात क्लियर है क्या आगे बढ़ें कॉम्बिनेशन ओफ लैंस एंड मिरर अब वह मैंने आपको बता दिया है मायोपिया आई डिफेक्ट हुए हुमन आई है हाइपरमेट्रोपिया यह सब सिलिबस से हट गए है कि आई डिफेक्ट है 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 नए पेज से हैडिन डाल लीजिए आज दिन भड़िया है वेव ऑप्टिक्स कल से शुरू करेंगे कि कली डालोगे है कली डाल है ठीक है बढ़ें तो आधा थार कि हुआ है हैं जालो बाहर यह बाल भी मिलरी ए और एस्टेस एक लेक्रास नहीं रहेगे हैं ते सर्ग्लाइश क्लास केंशल हो गई यह बार यह यल्वी मिलरी यह लेले करप्या सांती बने रहे गे करप्या झाल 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 झाल